शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने मंगलवार को मुंबई के अस्पताल में भर्ती संजय राउत की खैरियत पूछने के लिए वो वहाँ पर पहुँचे, जैसा कि आप इस वीडियो में देख ही रहे होंगे। सोमवार को राउत की स्थिति काफी खराब हो चुकी थी। आपको बता दें, राउत को सोमवार को सीने में दर्द की शिकायत हुई, जिसके बाद उन्हें लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनकी एंजियोप्लास्टिक हुई थी। आपको बता दें, ठाकरे ने कहा, इसी सिलसिले में जब मीडिया ने ठाकरे से पूछा तो ठाकरे ने कहा कि राउत के स्वास्थ्य में तेजी से सुधार हो रहा है। हालांकि उन्होंने महाराष्ट्र में राजनीतिक संकट पर टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, चीजें आकर ले रही हैं, इस बारे में मैं सही समय पर बात करूंगा। राजनीति के बारे में फिलहाल कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं। आपको बता दें, राउत की सेहत के बारे में ठाकरे ने कहा, उनकी सेहत में तेजी से सुधार हो रहा है। उन्होंने सामना के कार्यकारी संपादक के तौर पर काम शुरू कर दिया है। सामना शिवसेना का मुख्य पत्र है। आपको बता दें, ठाकरे के अलावा भाजपा नेता हर्षवर्धन पाटिल और आशीष शेलार ने भी अस्पताल पहुंचकर राउत से मुलाकात की। ठाकरे ने पाटिल के साथ सत्तावन वर्षीय राउत से मुलाकात की। भाजपा की मुख्य इकाई के पूर्व प्रमुख शेलार ने शिवसेना के राज्यसभा सदस्य राउत से मुलाकात के बाद कहा, डॉक्टरों ने राउत को कम बोलने की सलाह दी है। मैंने उन्हें शिष्टाचार से मुलाकात की। ये महाराष्ट्र की संस्कृति है कि राजनीतिक मतभेद के बावजूद हम अस्वस्थ व्यक्ति का हालचाल पूछने जाते हैं। आपको बता दें, उन्होंने ये भी कहा, इस मुलाकात का कोई राजनीतिक कोण नहीं है। भाजपा का एक वरिष्ठ पदाधिकारी भी इसी अस्पताल में भर्ती है, मैं उनसे भी मुलाकात करूंगा। आपको बता दें, एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने आज सुबह अस्पताल पहुंचकर राउत की तबीयत के बारे में जानकारी ली थी। गौरतलब है कि राउत की पार्टी शिवसेना महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए एनसीपी और कांग्रेस का साथ चाहती है और इस चीज के लिए वो बातचीत कर रही है। बीमार राउत ने सुबह प्रसिद्ध कवि हरिवंश राय बच्चन की कविता की कुछ पंक्तियां भी अपने Twitter पर शेयर की थी और उन्होंने लिखा था कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती। राउत ने आगे लिखा, हम होंगे कामयाब जरूर होंगे, ऐसा उन्होंने लिखा और कहा कि महाराष्ट्र में उनकी ही सरकार बनेगी। यानी कि उन्होंने कहा कि हम हिम्मत कर रहे हैं और हमारी हिम्मत जवाब देगी कि महाराष्ट्र में सरकार और महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री शिवसेना का ही होगा। SPN9news से नाज़मीन की रिपोर्ट।